हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं N95 mask आखिर कैसे बनते हैं और ये N95 mask जो है वो बाकी मास्क से अलग कैसे हैं और इससे ऊंचे कैटेगरी के मास्क भी आते हैं क्या, और इसका नाम N95 ही क्यों है, कोई और नाम क्यों नहीं है, और साथ ही साथ इसके सेफ्टी स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं, इसके अंदर कौन से मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है जिसकी वजह से हमें जो है वो मैक्सिमम प्रोटेक्शन मिलता है, इस सभी के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, N95 जो है वो अभी के पैंडेमिक में कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में बहुत ही ज़्यादा डिमांड में है, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि ये जो N95 है ये पॉइंट थ्री माइक्रॉन तक के भी, जो भी माइक्रॉन है उसको फ़िल्टर आउट कर सकता है, जिसकी वजह से आपको कोविड लगने का ख़तरा जो है वो कम हो जाता है। तो आखिर इसमें ऐसा क्या है कि जो कोविड जैसे बड़े बीमारी को भी रोक सकता है, तो चलिए इसी के बारे में जानते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो दोस्तों आपको पता ही है क्या करना है। आपको करना है इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब, जिसका नाम है Sahi Jawab. नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम शुरू करेंगे इसके नाम से कि इसका नाम और ये 95 ये नंबर क्या मायने रखता है। तो देखिए N, N stands for non oil filter. तो ये जो नॉन ऑयल फिल्टर वाले मास्क होते हैं वो ऐसे एनवायरनमेंट में पहने जा सकते हैं जहां पर ऑयल के माइक्रॉन्स जो है वो मौजूद ना हो, यानी कि हवा में ऑयल के जो छोटी-छोटी बूंदें हैं वो ना मौजूद हो, वैसे ही जगह पर आप इसे पहन सकते हैं। क्योंकि ऑयल क्या होता है कि बहुत ज़्यादा चिपचिपा होता है, तो वो अगर इसके फिल्टर्स पर बैठ गया तो वो फिल्टर्स को ब्लॉक कर देगा। इसकी वजह से N stands for non oil filter mask. इसके अलावा इसका एक आर वर्जन भी आता है, आर नाइन्टी फाइव। तो R ninety five stands for, R का मतलब है रेजिस्टेंट टू ऑयल। तो रेजिस्टेंट टू ऑयल मतलब आठ घंटे तक ये आपको ऑयल वाले जो माइक्रॉन्स होते हैं उनसे भी बचाएगा, लेकिन आठ घंटे तक ही। और फिर आता है पी नाइन्टी फाइव। तो पी नाइन्टी फाइव जो है वो पूरी तरीके से ऑयल प्रूफ होता है, तो ऑयल वाले सिचुएशन में भी आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। खैर ये तो टेक्निकल साइड हो गई, लेकिन हम जहाँ पर रह रहे हैं, जिस एनवायरनमेंट में है, वहाँ पर N95 ही काम करता है। दूसरी बात यह है कि सिर्फ N95 नहीं है, N99 और N100 भी आते हैं। तो N99 जो है वो तकरीबन निन्यानवे प्रतिशत जो पॉइंट थ्री माइक्रॉन से छोटे माइक्रॉन्स होते हैं उन सभी को वो ब्लॉक कर देता है, या उनसे बड़े सारे माइक्रॉन्स को वो ब्लॉक कर देता है। तो इसकी वजह से केवल और केवल हवा ही अंदर आ सकती है।
उसके आगे होते हैं N100 mask. तो N100 mask जो है वो तकरीबन निन्यानवे point ninety seven percent, ninety nine point ninety seven percent तक जो है वो माइक्रॉन्स को रोक सकता है, यानी कि बहुत ही हाईएस्ट सिक्योरिटी वाला ये होता है। लेकिन इसमें रेस्पिरेशन में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो सकती है, क्योंकि क्या है कि इसके जो मटेरियल्स है वो बहुत ज़्यादा मोटे होते चले जाते हैं। तो जैसे आप 95 से 99 पे जाएंगे, 99 से 100 पे जाएंगे, तो वैसे वैसे प्रोटेक्शन के लेयर्स बढ़ते जाते हैं। तो जैसे जैसे लेयर्स बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे हवा को अंदर खींचना आपके मुंह के लिए मुश्किल हो जाता है। तो इसकी वजह से 95 जो है, N95, ये ज़्यादा जो है वो हम कह सकते हैं कि फेवरेबल है हमारे लिए और ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा। तो आखिर इन मास्क के अंदर होता क्या है? तो इसके अंदर एक ऐसा मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है जो कि पूरी तरीके से सिंथेटिक होता है। अब ये जो मटेरियल होता है उसका नाम है पॉलीप्रोपिलीन। ये एक सिंथेटिक पॉलीमर होता है। तो इसी से आपके अगर आपने जिम के कपड़े देखे होंगे, जिम की जर्सी होती है या योगा पैंट्स होते हैं या स्किन होती है, स्पोर्ट्स स्किन, तो वो सारे जो कपड़े होते हैं वो इसी से बनते हैं। साथ ही साथ जो सिंथेटिक मटेरियल से बनने वाले टी शर्ट्स होते हैं, क्विक ड्राई वाले जो होते हैं, वो भी इसी मटेरियल से वहाँ पर बनते हैं। लेकिन वो सिंपली उस मटेरियल का इस्तेमाल करते हुए कपड़ा बना देते हैं। लेकिन इस मास्क के अंदर ऐसा नहीं होता है। इसके अंदर सबसे पहला जो लेयर होता है, हालांकि सारे ही लेयर इसी से बने हुए होते हैं, लेकिन जो पहला लेयर होता है वो आउटवर्ड फेसिंग होता है। तो आउटवर्ड फेसिंग जो लेयर है उसको वहाँ पर प्रेस करके सील किया जाता है हीट से। तो N95 mask को आपको जो जाना पहचाना सा शेप आता है, सामने ऐसे पंछी की बीक की तरह वहाँ पर शेप आ जाता है, चोंच की तरह शेप आ जाता है, तो वो उसको हार्ड प्रेस करने की वजह से आता है। इसके ऊपर एक एल्यूमिनियम का जो है वो स्ट्रैप भी लगा हुआ होता है, जिससे कि आप उसको आपके नाक के ऊपर फिक्स कर सकते हैं। इसके अलावा दो इलास्टिक के बैंड भी लगे हुए होते हैं। और ये जो आउटर लेयर होता है, इसके बाद क्या होता है, इसके बाद आता है इनर फेसिंग लेयर। तो ये भी इसी से बना हुआ होता है। तो ये इनर फेसिंग जो लेयर है वो आपको ज़्यादातर करके जो है वो छोटे से छोटे माइक्रॉन से बचाता है। फाइनली इसके अंदर भी और एक लेयर होता है और आखिर में, सबसे आखिर में जो है वो आपके मुंह वाला लेयर होता है, जहां पर आपका मुंह जो है वो मास्क से टच कर जाता है। वो जनरली हिस्सा जो है वो सफ़ेद होता है अंदर से। तो ये जो सारे लेयर्स हैं ये एक साथ प्रेस किए जाते हैं, हीट प्रेस किए जाते हैं। लेकिन दोस्तों इन सारे लेयर्स का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, जिसका नाम है पॉलीप्रोपिलीन। तो पॉलीप्रोपिलीन जो है वो एक नॉन वोवन टाइप का फैब्रिक होता है, यानी कि जनरल जो फैब्रिक होता है वो आपको एक साथ बुनना पड़ता है। आपने अगर कॉटन को देखा होगा तो उसको एक साथ बुनना पड़ता है। तो ये जो मटेरियल होता है वो लिटरली प्लास्टिक से बना हुआ होता है, जिसकी वजह से इसके जो बॉन्ड्स होते हैं वो इतने क्लोज होते हैं कि इसके अंदर से बहुत आसानी से बाकी के जो पार्टिकल्स होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं या कोई भी और पार्टिकल्स होते हैं, वो अंदर ही नहीं जा पाते हैं। तो बेसिकली जैसे ही हवा इस mask से टकराती है और अंदर खींच ली जाती है तो उसको कुछ जिग जैग पैटर्न में अंदर जाना पड़ता है। तो ये जिग जैग पैटर्न में अंदर जाते हुए हवा के जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत बहुत फाइन होते हैं, तो हवा बड़े ही आसानी से निकल जाती है। लेकिन हवा में जो बाकी के पार्टिकल्स होते हैं वो उतने ज़्यादा फाइन नहीं होते हैं, वो बड़े मोटे-मोटे होते हैं। तो ये जो जिगजैग लेयर्स होते हैं उनमें वो फंस जाता है, जिसकी वजह से किसी भी तरीके का बैक्टीरिया कह लीजिए या कोई और चीज़ है तो वो इस mask से थ्रू नहीं हो सकती है। Mask से सिर्फ और सिर्फ हवा अंदर आएगी। तो कुछ ऐसे mask भी हैं जिनके ऊपर Valve लगा हुआ है, तो वो Valve क्या करता है कि आपका जो एक्सलेशन है वो ज़्यादा इजी बना देता है। तो Valve के अंदर जो है वो उसी मटेरियल से बनी हुई थोड़ी सी रबर जैसी दिखती है, एक रिंग लगाई जाती है और पीछे से वो रिंग क्या है कि Valve को बंद कर देती है। जब भी हम सांस अंदर खींचते हैं तो वो Valve को बंद कर देती है और जैसे ही हम सांस छोड़ते हैं तो Valve खुल के हवा बाहर चली जाती है। तो इससे होता यह है कि आपको थोड़ी सी रेस्पिरेशन में जो है वो आसानी हो जाती है। हालांकि ये Valve वाले जो mask हैं वो उतने ज़्यादा सेफ नहीं कहते हैं लोग। वो इसलिए नहीं कहते हैं क्योंकि इसमें से जो हवा एक्सेल आउट होती है वो डायरेक्टली ही हवा में फैल जाती है और सामने वाले ने अगर mask नहीं पहना है और अगर किसी ऐसे आदमी को कोविड हो गया है जिसने वो Valve वाला mask पहना है तो सामने वाले को उसकी जो बीमारी है वो लग सकती है। तो इसकी वजह से ही वो Valve वाले जो है वो ज़्यादा वहाँ पर प्रेफर नहीं किए जाते हैं। तो दोस्तों अब आती है अगली चीज़ कि इसको कैसे परखा जाए, क्योंकि अभी प्रॉब्लम ये हो गया है कि N95 mask की जो डिमांड है वो बहुत बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह से कई लोग जो हैं वो इलीगल धंधा करके वहाँ पर जो है वो यूज्ड जो mask होते हैं उनको रिसाइकल करके वहाँ पर बेचने की कोशिश कर रहे हैं, उनको अच्छी तरीके से धो करके फिर से बेचने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरीके के mask बिल्कुल नहीं पहनने चाहिए। तो उसको जो है वो आपको ठीक से देख के लेना होगा। अगर Valve वाला mask है तो उसको ठीक ढंग से चेक करना पड़ेगा आपको कि Valve जो है पूरी तरीके से क्लीन तो है ना, क्योंकि जो यूज़ किया हुआ mask होता है उसके Valve के ऊपर छोटे-छोटे डस्ट के पार्टिकल्स होते हैं और Valve जो है वो ऊपर से प्लास्टिक की केसिंग से सील्ड होता है, तो उसको अंदर उंगली डाल के साफ़ करना मुमकिन नहीं होता है। तो वो आपको चेक करके लेना है।
दूसरी बात यह है कि कुछ लोग तो इससे भी आगे बढ़ जाते हैं, यानी कि जो मटेरियल्स का इस्तेमाल करना है उस मटेरियल का इस्तेमाल ना करते हुए जो मटेरियल इसके जैसा दिखता है, यानी कि पॉलीप्रोपिलीन जैसा दिखता है, वैसे वाले मटेरियल से बड़े ही थिन मास्क बनाते हैं। बहुत पतले होते हैं, आपको हाथ लगाते ही समझ में आ जाएगा कि ये कोई असली चीज़ नहीं है। जो एक्चुअल N95 mask है वो थोड़ा तो जो है वो मोटाई में ज़्यादा होगा। दूसरी बात ये है कि जो original N95 mask होगा उसके ऊपर जनरली जो है वो N95 स्टैम्प्ड रहता है। अब खैर जो जाली बनाते हैं वो भी ऐसा कर सकते हैं, लेकिन अगर जनरली देखा जाए तो 95 N95 जो है वो उसके ऊपर छपा हुआ रहता है। तो कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको देख लेनी चाहिए। और दूसरी बात तो सबसे ये है कि कहीं भी एरी गरी जगह से आप ये मास्क ना खरीदें, किसी ट्रस्टेड और बड़ी जगह से ही खरीदें। भले ही चार पैसे ज़्यादा जाएंगे, लेकिन आपको कम से कम जो है वो गारंटीड माल ज़रूर मिलेगा, कोई यूज़ मास्क या सब क्वालिटी का मास्क नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये है पूरा लेखा जोखा कि आखिर N95 mask कैसे बनता है, इसके अंदर का लेटर N किस चीज़ के लिए डाला गया है और 95 का मतलब क्या होता है, और इसके हायर ग्रेड के भी मास्क वहाँ पर अवेलेबल होते हैं। लेकिन अभी के दौर में ये जो N99 और N100 वाले जो मास्क हैं वो इतने इजीली आपको नहीं मिल सकते हैं, जहाँ पर N95 ही इतने इजीली नहीं मिल रहा है। तो N99 और N100 कहाँ से मिलने वाले हैं? तो N95 ही अभी के सिचुएशन के लिए बिल्कुल सही है। और ये कैसे बनता है ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, इन्फॉर्मेटिव लगा है, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की भी ज़रूर कोशिश करें।